नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है उत्तराखंड की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, समाजवादी पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक में हरिद्वार और नैनीताल लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का प्रस्ताव पास हुआ है। बसपा ने लोकसभा चुनाव को लेकर राज्य में अपनी कमर कस ली है। पार्टी के उत्तराखंड अध्यक्ष शीशपाल और प्रदेश प्रभारी नरेश गौतम ने कहा कि पार्टी राज्य की पांचों सीटों पर अपने दम पर चुनावी मैदान में उतर चुकी है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी को बीती देर रात तबीयत बिगड़ने पर एम्स ऋषिकेश में भर्ती कराया गया। अभी फिलहाल एम्स में उनकी हालत नॉर्मल बताई जा रही है। बता दें कि उन्हें सांस लेने में तकलीफ हुई थी, जिसके बाद उन्हें एम्स के ट्रॉमा वार्ड में रखा गया था। एम्स पल्मोनरी विभाग के डॉक्टर लोकेश सैनी की निगरानी में उनकी जांच की जा रही है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, इंदिरा नगर में मंदिर, मस्जिद, स्कूलों के साथ साथ सौ परिवार पीने के पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। लोग पानी के लिए सड़क किनारे लगे हैंडपंप पर अब निर्भर हो गए हैं। कुछ लोग निजी स्तर पर टैंकर मंगाकर पानी की व्यवस्था करने को मजबूर हो गए हैं। लोगों के मुताबिक बार बार की गुहार के बावजूद वाटर प्लांट समस्या के समाधान को कारगर कोशिश नहीं कर रहा। पूर्व पार्षद सलमानी ने कहा कि तहसील में लिखित सूचना देने के बाद भी समस्या का समाधान नहीं हुआ। जल्द ही व्यवस्था में सुधार के ठोस कदम नहीं उठाए गए तो जनता को साथ लेकर जल संस्थान कार्यालय पहुंचकर अधिकारियों का घेराव किया जाएगा। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, पूर्व मंत्री हरक सिंह रावत को कांग्रेस हाईकमान ने बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। उन्हें उड़ीसा में विधानसभा और लोकसभा चुनाव में एक के बनाने के लिए सुपरवाइजर बनाया गया है। मीनाक्षी नटराजन, हरक सिंह रावत और परगट सिंह को पर्यवेक्षानी सुपरवाइजर बनाया गया है। वहीं अगली खबर की ओर रुख करते हुए आपको बता दें, देहरादून पुलिस ने अंधी हत्या की गुत्थी को सुलझाते हुए बड़ा खुलासा किया है। बीते दिनों शासन नदी के पास बने शमशान घाट के पास से एक अज्ञात युवक का शव मिला था। अब उसकी हत्या के मामले में पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं अन्य दो की तलाश जारी है। पुलिस की छानबीन में चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। बता दें कि देहरादून के सेलाकुई थाना इलाके में बीते 21 जनवरी को युवक की हत्या का मामला सामने आया था। अज्ञात युवक का संदिग्ध परिस्थितियों में शव मिलने के बाद हड़कंप मच गया था। पुलिस की जांच के बाद शव की पहचान इमरान के रूप में की थी। पोस्टमार्टम पुलिस में खुलासा हुआ कि युवक के साथ जमकर मारपीट की गई, जिससे उसकी मौत हो गई। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।